Hello and welcome to Global Academy. आज है 29 July 2020। देखते हैं आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए होगी तो नीचे डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक भी मैंने नीचे दिया हुआ है, टेलीग्राम भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ आपको ये बेनिफिट होगा कि पूरे महीने की PDF आपको एक साथ मिल सकती है। नए व्यूअर से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करना ना भूलें और डेली बेस पे आप ये वीडियोस देखा करें। हम हर रोज़ सुबह पाँच बजे से पहले वीडियोस अपलोड करते हैं। तो लास्ट पे हम आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछेंगे जिनका आपको आंसर करना होगा। So let's begin with the first question. Annie Ross has passed away recently, who was she? हाल ही में एनी रॉस का निधन हुआ, वह कौन थी? तो वह एक, अ, सिंगर थी। British American actress jazz singer Annie Ross, उनका भी हाल ही में ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को उनका, अ, उनकी डेथ हुई और ये उनकी जो डेथ है ये, अ, four days before her nineteenth birthday हुई है। तो एनी रॉस, इनका आपको नाम याद रखना है, she was a singer. Next question, where is the largest solar power plant installed by Indian Navy? भारतीय नौसेना ने सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया? तो अभी हाल ही में इंडियन नेवी ने विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में largest solar power plant install किया। तो ये किया है इंडियन नेवी ने। तो इंडियन नेवी इसके चीफ ऑफ नावल स्टाफ हैं admiral Karambir Singh and commander in chief हैं इसके president, Ramnath Kovind. Next question, which international sports federation has approved a proposal to ensure gender representation in its council? किस अंतर्राष्ट्रीय खेल महासंघ ने अपनी परिषद में, अ, लिंग प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो अभी हाल ही में बी डब्ल्यू एफ यानी बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने ये, अ, जेंडर रिप्रेजेंटेशन प्रपोजल को अप्रूव किया है। तो इसमें अब, अ, ज-, जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है, they have approved a proposal to ensure gender representation on B W F council. और इस, अ, ये जो नया यानी, अ, न्यूली अप्रूव्ड चेंजेस हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, इसमें minimum thirty percent representation to each, uh, gender के लिए होगी, यानी मिनिमम थर्टी परसेंट इसमें मेल्स होने चाहिए और मिनिमम थर्टी परसेंट इसमें फीमेल होने चाहिए। तो ये अभी हाल ही में, अ, वर्ल्ड बैडमिं-, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने इस, अ, प्रपोजल को अप्रूव किया है। तो वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन से रिलेटेड कुछ और फैक्ट्स देखते हैं। It is an international governing body for the sports of badminton और it is recognised by International Olympic Committee. Headquarter है, it was formed in nineteen thirty four. Headquarter इसका कुआलालंपुर मलेशिया में और प्रेसिडेंट हैं इसके पॉल एरिक हॉयर लार्सन, ये है इसके current president badminton world federation के।
Next question, which country recently launched its first ever military satellite? हाल ही में किस देश ने अपना पहला सैन्य उपग्रह लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में साउथ कोरिया ने अपना first ever military satellite launch किया है। तो ये जो मिलिट्री सैटेलाइट जिसका नाम है एनएसएस सेकंड, इसको एक प्राइवेट ऑपरेटर स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है। इसका मेन एम है enhancing the nation's ability to defend itself against nuclear armed North Korea. तो अपने आप को न्यूक्लियर आर्म नॉर्थ कोरिया से अपने आप को डिफेंड करने के लिए ये सैटेलाइट अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है बाय साउथ कोरिया। तो साउथ कोरिया ने लॉन्च किया है फर्स्ट एवर मिलिट्री सैटेलाइट। तो साउथ कोरिया से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। साउथ कोरिया कैपिटल यहाँ की सियोल, प्रेसिडेंट यहाँ के मून जे इन, प्राइम मिनिस्टर यहाँ के चांग स्यू क्योन और करेंसी यहाँ की कोरियन रिपब्लिक वन। तो, आ, तो ये है यहाँ पे नॉर्थ कोरिया और ये है नीचे ग्रीन कलर में साउथ कोरिया। और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया इनके बीच में जो बाउंड्री लाइन है इसको थर्टी एट्थ पैरेलल कहा जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है, थर्टी एट्थ पैरेलल लाइन ये डिवाइड करती है नॉर्थ कोरिया को साउथ कोरिया से। Next question, with whom has Airtel payment bank tied up to train rural youth? तो रूरल यूथ को ट्रेन करने के लिए एयरटेल पेमेंट बैंक ने किसके साथ टाई अप किया है? तो इन्होंने अभी हाल ही में एयरटेल पेमेंट बैंक ने एनएसडीसी के साथ टाई अप किया है to train the rural youth. तो एयरटेल पेमेंट बैंक ने ये टाई अप किया है। तो एयरटेल बैंक इसकी स्थापना हुई थी 2017 में, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में और Anubrata Biswas he is current MD and CEO of Airtel payment banks. तो इन्होंने टाई अप किया है एनएसडीसी के साथ। तो एनएसडीसी इसकी फुल फॉर्म है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। तो इसकी स्थापना हुई थी 2008 में, हेडक्वार्टर है इनका न्यू दिल्ली में। A M Naik he is the current chairman and और मनीष कुमार ये हैं इसके current MD and CEO NSDC के। तो next question, recently Ramesh Babu Buddhu has been appointed as MD and CEO of which bank? हाल ही में रमेश बाबू बुड्ढू को किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में रमेश बाबू बुड्ढू को करूर व्यवसायी बैंक का नया एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया गया है। करूर व्यवसायी बैंक ये एक शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है इंडिया का। It was founded in 1916, headquarter इसका Karur Tamil Nadu. Mister N S Srinath is current chairman और mister Ramesh Babu he is current MD and CEO जिनको अभी हाल ही में बनाया गया है।
Next question, which state government has launched Godhan Nyay Yojana? किस राज्य सरकार ने गोधन योजना शुरू की है? तो अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने गोधन न्याय योजना शुरू की है। तो गोधन न्याय योजना ये एक स्कीम है जिसमें गवर्नमेंट लोगों से अब जो काव डंग है यानी गोबर है वो उनसे परचेज करेगी at the rate of rupees two पर के जी। और इससे क्या होगा, the scheme will turn cow dung into a profitable commodity. तो इससे लोगों को भी बेनिफिट होगा, उनका भी इससे उनकी एम्प्लॉयमेंट इसमें जनरेट होगी और वो भी मज़ीद उनकी इनकम जो इससे बढ़ जाएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है गोधन योजना। तो ये छत्तीसगढ़ ने अभी हाल ही में लॉन्च की है। तो छत्तीसगढ़ से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। तो ये है इंडिया का मैप और यहाँ है ये रेड, रेड कलर में Chhattisgarh. Present state Chhattisgarh it was carved out of Madhya Pradesh on first November 2000। तो इसको मध्य प्रदेश से अलग किया गया था ऑन नवंबर 2000 को और इस दिन इसकी फॉर्मेशन हुई थी एज ए स्टेट। तो कैपिटल है यहाँ की रायपुर, गवर्नर है यहाँ के अनुसुईया उइके, चीफ मिनिस्टर यहाँ के भूपेश बघेल जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से हैं। छत्तीसगढ़ के कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं जैसे river Mahanadi and Shivnath river, यह यहाँ के इंपॉर्टेंट रिवर्स। देन कुछ important lakes of Chhattisgarh, Dalpat Sagar lake, Ganga Munda lake, Indira Sarovar, then Buddha Talab. तो यह है यहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट लेक। उसके अलावा considerable reserves of bauxite, limestone and quartzite ये भी स्टेट के अंदर अवेलेबल है। Then Chhattisgarh it is the only state in India that produced tin concentrates. तो यहाँ टिन कंसनट्रेट्स भी पाए जाते हैं। It is the only state जहाँ ये टिन कंसनट्रेट्स पाए जाते हैं। तो यहाँ का स्टेट एनिमल है वन भैंसा, जिसको वाइल्ड एशियन बफेलो भी कहा जाता है। स्टेट बर्ड है पहाड़ी मैना, हिल मैना भी इसको कहते हैं। स्टेट ट्री है यहाँ का साल यानी सेराई। उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं स्टेट के अंदर, जैसे Indravati national park, Kanger valley national park, then Guru Ghasi national park. तो पंथी डांस ये है यहाँ का important dance. Then Rot Nacha, it is also a traditional folk dance usually done by Yadavs. तो उसके अलावा कुछ फोक सॉन्ग्स भी हैं जैसे सॉन्ग फॉर चिल्ड्रन, वो उसको लोरिया कहते हैं। Then festival song of Chhattisgarh, Suva song, ये दीपावली के दिन गाया जाता है। देन दोहा ऑफ रोट नचा, ये भी दिवाली के दिन ही इसको गाया जाता है। Then one Chera song, Cher Chera song to welcome new crops. तो ये थे कुछ important folk songs of Chhattisgarh. तो ये थी तमाम important information regarding Chhattisgarh. Next question, Amadou Gon Coulibaly who passed away recently was the prime minister of which country? तो हाल ही में निधन होने वाले अमदोगोन कोलिबल किस देश के प्रधानमंत्री थे? तो ये थे आइवरी कोस्ट के प्राइम मिनिस्टर, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ। तो ये है आइवरी, ये है अमदोगोन कोलिबले जिनका भी हाल ही में निधन हुआ। तो he was the prime minister of Ivory Coast.
Next question, what is the theme of India Ideas Summit 2020? Bharat Vichar Shikhar Sammelan 2020 का विषय क्या है? इंडियन आइडियाज समिट, इसका जो इस साल का थीम है वो है building a better future. The theme 2020 theme of the India Idea Summit is building a better future. और ये जो समिट है it is hosted by US India Business Council. तो इस साल ये जो एडिशन है, this year's edition marks forty fourth anniversary of the founding of the council. तो इस साल ये फोर्टी फिफ्थ एनिवर्सरी है इस काउंसिल की। साल जो इनका थीम है वह है building a better future. Next question, which company has signed a license agreement with DRDO for development of Akash missile weapon system? Akash missile हथियार प्रणाली के विकास के लिए किस कंपनी ने डीआरडीओ के साथ लाइसेंस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी हाल ही में अभी हाल ही में बीडीएल यानी भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ने एक लाइसेंस एग्रीमेंट पर साइन किए हैं with DRDO for the development of Akash missile weapon system. तो आकाश मिसाइल वेपन सिस्टम की डेवलपमेंट के लिए ये बीडीएल ने डीआरडीओ के साथ एक लाइसेंस एग्रीमेंट पे साइन किए हैं। तो Bharat Dynamics Limited, it is one of the India's manufacturer of ammunition and missile system. It was founded in 1970, headquarter इनका हैदराबाद तेलंगाना में, एंड करंट सीएमडी है इसके Commodore Siddharth Mishra, he is current CMD of Bharat Dynamics Limited. तो डीआरडीओ के साथ ये एग्रीमेंट हुआ है। तो डीआरडीओ से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखते हैं। डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी डीआरडीओ, इसकी full form, it is responsible for military's research and development headquarter in India. तो मिनिस्टर रेस्पॉन्सिबल है इसके Rajnath Singh, that is minister of defence, and doctor G Satish Reddy is the current chairman of DRDO. Next question, in which state of India has the rare yellow turtle been found? Bharat के किस राज्य में दुर्लभ पीला कछुआ पाया गया है? तो अभी हाल उड़ीसा स्टेट के अंदर ये येलो कलर का टर्टल पाया गया है। तो ये है ये पीले कलर का कछुआ, yellow colour. In Odisha Balasore district farmer Basudev Mohapatra has spotted a turtle which is yellow in colour. तो इसका कलर येलो है। And according to experts it is the product of albinism. तो ये प्रोडक्ट है एल्बिनिज्म का। Albinism means the rare group of genetic disorder. ये जेनेटिक डिसऑर्डर का एक रेयर ग्रुप है। द और ये जो टर्टल है it is already found in, ये कॉमनली फाउंड है पाकिस्तान, श्रीलंका, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश एंड म्यांमार। तो इंडिया में अभी हाल ही में पाया गया, लेकिन बाकी जो कंट्रीज़ हैं इनमें ये ऑलरेडी पाया जाता है, ये कॉमनली इन कंट्रीज़ में पाया जाता है। अब ये इंडियन स्टेट उड़ीसा में भी अभी हाल ही में पाया गया।
Next question, which state has announced a two year jail term, rupees one lakh fine for not wearing mask and violation of COVID nineteen protocols? किस राज्य सरकार ने मास्क न पहनने और कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर दो साल की जेल की सज़ा और एक लाख रुपए के जुर्माने की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में झारखंड गवर्नमेंट ने ये अनाउंसमेंट की है कि जो भी मास्क नहीं पहनेगा या जो कोविड नाइन्टीन के जितने भी प्रोटोकॉल्स हैं उनको, उनकी वायलेशन करेगा तो उसको मिनिमम वन लाख का फाइन देना पड़ेगा और टू इयर्स जेल भी उसको आ, उसको दो साल की जेल भी उसको दी जाएगी। झारखंड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। Jharkhand it is a state in eastern India carved out of southern part of Bihar. तो इसको बिहार से अलहदा किया गया था ऑन फिफ्टीन नवंबर टू थाउजेंड को और उस दिन इसकी फॉर्मेशन हुई थी एज ए स्टेट। कैपिटल यहाँ की रांची, गवर्नर यहाँ के Draupadi Murmu and chief minister यहाँ के हेमंत सोरेन। तो ये थे आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अब देखते हैं कल का क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था उसका आंसर देखते हैं। Who has inaugurated Zoram mega food park in Mizoram? Mizoram में जोरम मेगा पार्क उसके, उसका उद्घाटन किसने किया था? तो अभी हाल ही में हरसिमरत कौर बादल जो कि union minister of food processing and industries in the government of India हैं, तो ये हैं हरसिमरत कौर बादल। इन्होंने ही अभी जोरम मेगा फूड पार्क जो मिजोरम में है उसकी इनाग्रेशन की है। तो Harsimrat Kaur Badal, she is a member of parliament in Lok Sabha from Bathinda and she is the member of Shiromani Akali Dal party. तो ये शिरोमणि अकाली दल पार्टी की मेंबर भी हैं। तो ये था आंसर ऑफ यस्टरडेज क्वेश्चन। आपके लिए आज का क्वेश्चन, इसका आपको आंसर करना होगा। Question of the day, who has launched the Pravasi Rozgar app? Pravasi Rozgar app अभी हाल ही में किसने लॉन्च की? योगी आदित्यनाथ, कंगना रनौत, सोनू सूद या अमित शाह? तो इसका आपको आंसर करना है इन द कमेंट बॉक्स। उसके अलावा एक और क्वेश्चन है आपके लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, झेलम रिवर उसका ऋग्वेदा में किस नाम से इसको पुकारा गया है ये आपको बताना है। तो name of Jhelum river in the Rigveda. And एक और आपके लिए क्वेश्चन है आज, थर्ड क्वेश्चन भी है, river that separates Jammu from Punjab. तो आपने उस रिवर का नाम बताना है जो जम्मू को पंजाब से सेपरेट करता है। तो इन थ्री क्वेश्चंस का आपको आंसर करना है इन द कमेंट बॉक्स। तो ये थे आज के तमाम क्वेश्चन, तमाम Current Affairs, इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। नए व्यूअर से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इन वीडियोज़ को शेयर करें। Okay, thanks and as always God bless you all.